हेलो गाइज गुड आफ्टेनून तो एक पार महर होई तो फिर से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस mcq series में account 2020 के लिए ठीक है गाइज तो आज हमारा 76 रहेगा 30 आउट अप 30 आप देख रहे हैं तो description box में मेरे page का link है आप उसे जाकर facebook के मुझे follow कर सकते हैं हमारे facebook का group पे उसे भी आप join कर सकते हैं और हमारा whatsapp का group है उसका link भी description box में दे रखा है आप उसको भी join कर सकते हैं जहां पर आपको important notification या कोई अगर important सी खबर होती है वहां पर मिल जाती है और एक चीज़ हमारा telegram का channel है ठीक है आप telegram के channel को भी क्या कर सकते हैं जोइन कर सकते हैं जहां पर मैं इन lectures की PDF अफ्लोड कर देता हूं ठीक है अगर आज नहीं होती है कल कर देता हूं कल नहीं होती है पर्सों कर देता हूं लेकर आपको PDF वाहां पर मिल जाती है तो गाइस बढ़ते हैं आज की lesson की तरह पहला question आपके screen पे computer महो दे तो गाइस पहला question है goods withdrawn for personal use तो गाइस जैसे आप हमारी daily routine चलती है कि 10 में से कितने marks लिए आपको बताना है ठीक है तो देखते हैं पहला question goods withdrawn for personal use is called तो personally उसके लिए goods को निकाला जाता है उसे हम क्या कहते हैं cash drawings capital none of these तो गाइस इसका answer आपको सबको आता है मुझे दिखाने की ज़रूरत नहीं है लेकिन फिर भी दिखा देता हूं इसका answer आपको में अगर हम personal use के लिए वहाँ पैसे goods को withdraw करते हैं उसे हम कहते हैं drawing अब यह चितरकला वाला जो चितरकला करते हैं यह हाथी बनाया ठीक है अब यह वह वाले चितरकला नहीं है ठीक है यह वह वाली चितरकला नहीं है बलके यह कौन चितरकला है यह पैसे निकालने वाली चितरकला है भई पैसा बोलते है ठीक है तो बस अगर पर्सनल यूज के लिए अगर आप बिजनेस में से पैसे को विड्रॉ करते हो पैसे को निकालते हो उसे हम कहते हैं गाइस जाउइंग ठीक है तो देखते हैं कॉशन नमबर टू अब वो पर्सन जिसको मनी देना है जिसको पैसे देने हैं किसने फिर्म ने अब क्यों देने हैं उससे हमने पर्चेज अब गोड्स किया है उससे हम क्या बोलते हैं एक हमारे पास क्या होते हैं वत T वी ओन उसे हम कहते हैं assets दूसरा होता है हमारे पास वट वी ओ जो हमें देना है उसे हम कहते हैं liabilities ठीक है तो देखते हैं question number 3 क्या बोलता है the assets that can be converted into cash within a short period अब वो assets जो assets होते हैं कि जो cash में convert हो जाएं अब यह दो किसम के होते हैं हमने बढ़ा था वो होते हैं कौन से कौन से एक होते हैं fixed assets ठीक है तो एक होते हैं हमारे पास current assets ठीक है तो आपको बताना है कि जो एक मतलब short period में यानि होते हैं कि एक साल से पहले पहले क्या हो जाएं एक 10 जो होते हैं फइनेंशल यह से पहले पहले अगर वो cash में convert हो जाएं तो उसे हम क्या कहते हैं options आपके पास current assets fixed assets intangible assets या investments तो गाइज इसका answer आपको सबको आता है मुझे पता है तो किसका answer है हमारे पास current assets current assets को short or method भी बोलते हैं ठीक है जो मतलब कि शाट पिरेड में एक साल से पहले पहले वो cash में convert हो जाते हैं देखते हैं question number four हम से क्या पोछता है patent copyrights and trademarks यह क्या होते हैं current assets होते हैं fixed assets होते हैं intangible assets होते हैं या investment होती हैं तो गाइज इसका answer आपको यह भी आता होगा कि patent क्या होता है copyrights क्या होते हैं trademarks क्या होता है तो बढ़ते हैं देखते हैं इसका अंसरम क्या है तो यह tangible assets है तो fixed assets को आगे further divide किया जाता है कि इसमें tangible assets में और intangible assets में tangible assets में और intangible assets में fixed assets को क्या किया जाता है उनको further divide किया जाता है तो tangible assets वो assets होते हैं जिनको हम touch कर सकते हैं जिनको हम feel कर सकते हैं जिनको हम देख सकते हैं ठीक है अब intangible assets वो assets होते हैं जिनको नहीं हम feel कर सकते हैं नहीं हम देख सकते हैं नहीं हम touch कर सकते हैं तो guys वो होते क्या हैं जिसे के patent, copyrights, trademark अब patent की यहां पर मैं आपको example बताता हूँ अब भी मान लो COVID-19 चल रहा है ठीक है बहुत सारी companies जो हैं इसकी vaccine त्यार करने में लगी हुई है ठीक है अब किसी company ने जिसे की बहुत सारी company लगी है they are spending their thousand of crores मतलब के अर्बों खर्बों में पैसा वो खर्च रहे हैं ठीक है उन्होंने पैसा खर्चा अगर उन्होंने क्या कर लिया इतने सारे पैसे खर्च लिये अगर उन्होंने कोई यहां पर vaccine त्यार कर ली किसी company ने vaccine त्यार कर ली तो क्या हो जाएगा वो उस company के लिए patent बन जाएगा यानिकि अब उस vaccine को कोई दूसरी company prepare नहीं कर सकती कोई दूसरी company कोई दूसरी जो भी है उसको त्यार नहीं कर सकती क्योंकि इन्होंने इतना सारा पैसा खर्चा अब क्या है दूसरे salt लेकर यहां से जो salt उसमें लगाया है वो salt लेकर चले जाएंगे ठीक है उनकी उतनी उत्राओं का खर्चा लागा नहीं है इसलिए कुछ सालों के लिए यह patent जो उसी company को दे जाता है कि वही company जो है इस medicine को त्यार करेगी तो guys patent की example आपको समझा गई फिर होते copyright क्या होता है आज कल तो बता है कि बहुत सारा copyright होता है ठीक है अब यहां पर देखो क् copyright क्या होता है मैं आपको बताता हूं कि पहले क्या होता था कि किसी ने क्या बनाया किसी ने क्लाव इस ने कोई गाना बना लिया उस कहते हैं intangible assets तो बढ़ते हैं आगे question no.5 की तरफ the debt which are to be fixed within a year are known as अब वो debt वो curse जिसको एक साल में fix कर दिया जाता है ठीके उसे हम क्या कहते है fixed liabilities, current liabilities, contingent liabilities या all of the above तो देखते हैं का इसका answer क्या है अगर आता है तो comment box में जल दिसे कर दिजिए, नहीं आता है देखे इसका answer क्या है इसका answer है हमें current liabilities तो guys आपको कभी भी क्या रखना है जब भी आपको within a year ठीक है अगर आपको क्या बोला जाए short period बोला जाए या आपको within a year बोला जाए तो तब आपने क्या करना है तब आपने current इस्तिमाल करना है इसे current अफेर समझते हो ना ताजा ताजा होते हैं तो ताजा ताजा मतलब साल साल के पहले के होते हैं ठीक है तो उनको आपने क्या करना है उसको हम बोलेंगे current liabilities ठीक है चाहे वो assets में हो चाहे वो liabilities में हो तब आपने क्या बोलना है उसको current बोलना है आप यहां पर liabilities क्या हम बोलेंगे देखिए debt है करज है यहीं कि देना है इसको क्या करना है देना है अगर देना है तो तब क्या लिखेंगे liabilities अगर उससे लेना होता अगर उससे लेना होता लेना होता तब क्या होता तब हमारे पास assets होती तब हमारे पास assets आती अब हम यहां पर देना है तो यह हमारी क्या है liabilities है यहीं कि simple पाशा में कहूं तो responsibility है दिखते है question number 6 the sales is also called as अब जो sales होती है उसे हम और क्या बोलते हैं transactions, sales return, turn hour या purchase return तो गाज उसे क्या बोलते हैं sales को और क्या बोलते हैं उसे हम बोलते हैं turn hour बोलते हैं आपका turn hour कितना रहा यह अक्सर हम सुनते हैं न बोलते हैं तो sales को हम क्या बोलते हैं turn hour भी बोलते हैं तो sales return क्या होती है अगर आपने कोई sales कर दी है मालो कि अगर अगले वाले बंदे को वह चीज़ पसंद नहीं आई है या वह चीज़ defective है उसमें problem है according to sample नहीं है तो वहांसे वह return करेगा आपको उसे हम कहेंगे sales return ठीक है ऐसे अगर आपने purchase return क्या होता है अगर आपने किसे परचेज किया आपने goods को purchase किया है Sam in the case अगर आपने sample के carding आपके पास नहीं पहुंची है ठीक है अगर या कोई अगर आप परचेज करते हो फिर अगर सेल वाला को रिटर्न करता है आपको सेल करके उसे हम कहेंगे sales return transaction कर तो आपको पता है कि एक activity होती है activity in the terms of monetary in the terms of money simple सी बात है ठीक है लिखते है question no.7 identify an item of revenue from operation of financial enterprises out of the following अब आपने एक item को identify करना है जो revenue के एक item है किससे from operation of a financial enterprises financial enterprises से अगर वहाँ पर कुछ operation हो रहा है अब यह operation थीटर वाला operation नहीं है थीटर वाला operation नहीं है भीया यह दूसरे वाला operation है function function है यहां पर किसका financial enterprises का operation है ठीक है अब आपने revenue की items को इन में से क्या करना है identify करना है कि revenue कहां से आएगा interest earned on loan अगर आपने loan पे interest कमाया है ठीक है sale of goods goods की sale करी है services render आपने कोई services दी है तो या none of these तो आपको बताना है कि इसमें से revenue कहां से आएगा financial enterprises में तो guys simple से बात है अगर आपने किसी को loan दिया है तो वहां से क्या आएगा आपको जो interest आएगा loan का principle भी तो आपके पास आएगा ही आएगा जितना loan दिया है वह तो उसका principle तो आएगा एगा उसके साथ में आपको जब loan भी मिलेगा तो वह क्या होगा guys वह होगा हमारा revenue ठीक है बढ़ते हैं question no.8 की तरफ तो guys मुझे जहां तक लगता है कि आप बहुती interest से इसको पढ़ रहे जिसे कि मैं आप बच्चों के comments वगारा देखता रहता हूं लगता है कि आप बहुती interested हो तो guys interested हो तो फिर आपसे account assistant दूर नहीं ठीक है दिखते है question no.8 क्या पूछते हैं हमसे which of the following is not a business transaction अब जो आपके पास option दिये हैं इन में से business transaction कौन सी नहीं है तैल option bought furniture of rupees 26,000 for business furniture को bought किया कितने पैसे में 26,000 में business के लिए paid rent 2,000 for salaries of employees ठीक है 2000 जो है हमने क्या किये pay किये किसको salary दी employees की अब क्या ये business transaction नहीं है अब paid rupees 500 from personal bank account for domestic use अब हमने क्या किया 500 रुपे पे किये कहां से personal जो हमारा bank account है वहां से for domestic use domestic use के लिए अब और है all of the above तो आपको बताना है कि इसमें से transaction कौन सी नहीं है यानि कि business transaction कौन सी नहीं है तो guys देखिए मैंने पहले कहा था business transaction क्या होती है जहां पे क्या हो एक तो वहां पे activity होनी चाहिए ठीक है दूसरा वहां पे क्या होना चाहिए तब उसे कहते हैं हम business transaction अब देखिए यहां पे मैं समझाता हूं आपको फरनीचर बॉट किया फरनीचर खिदा कितने का कुछ खरीदा क्या खरीदा फरनीचर खरीदा एक्टिविटी हुई की नहीं हुई बिलकुल हुई तो पैसे में हुई की नहीं हुई बिलकुल हुई तो यह क्या है transaction है ठीक है उसके बाद paid for rupees 2000 2000 मैंने पे किये किस में पे किये salary पे की मैंने अब यहां पर बताओ क्या हमारी कोई activity हुई हाँ हुई पे किये मैंने salary दी इसको अब मैंने simple अब यहां पर मैंने क्या किया paid rupees 5000 अब यहां पर bank account से मैंने बोला नहीं है अब salary pay किये activity है या मैं वहां पर गया होंगा या employees मेरे पास आया होंगे activity हुई बीज में की नहीं हुई बिलकुल हुई तो यह भी transaction है फिर है हमारे पास मैंने 500 5000 रुपे pay किये personal bank account से गर बैठे बैठे मैंने domestic use के लिए pay कर दिये ठीक है तो अब यह क्या है इसको हम transaction नहीं बोलेंगे बेशक यहां पर monitor term में हुआ है लेकिन यहां पर activity नहीं हुई है इसलिए हम इसे transaction नहीं कहेंगे ठीक है तो बढ़ते है question number 9 की तरफ हम से क्या पूछता है which of the following is not a fixed asset अब इन में से fixed asset कौन सी नहीं है तो option नहीं आपके सामने building land and machinery balance with bank all of these आपको बोलना है कि fixed asset कौन सी नहीं है तो fixed asset क्या होती है जो आपके पास एक साल से ज्यादा रहने वाली है तो गाइस देखते हैं क्या building कर दो क्या का ईक साल रहेगी क्या नहीं बेया यह तो हमारे पद जादा टाम रहने वाली है यह लैनंãy मशीनरी अगर आपने कहीं जमीन लिए अगर उर और मशीनरी ली आपके बस पास سकते एक साल रहने वाली जो अरे नहीं बढ़िया वह ठोंहता कि ऑया balance with bank आप देखे इसने all of these कहा है अगर जल्दी में option अगर क्लिक करना है देखे building and machinery अगर दो आ गए हैं तो समझो इसमें क्या होगा all of these नहीं होगा इसने बोला है कि fixed asset कौन सी नहीं है fixed asset कौन सी नहीं है तो building भी fixed asset है land and machinery fix factor है चलो देखते हैं इसका answer क्या होगा तो गाइज वह होगा balance with bank ठीक है sorry उसके लिए युमने कहा मुझे लगा कि यह सारा है fixed asset कौन सा रहे हैं तो guys जल्दी में answer आपको नहीं करना है sorry जल्दी में answer आपको नहीं करना है आपको अच्छी से answer question को पढ़ना है तो fixed asset कौन सी नहीं है balance with bank भई आज है एक मीने के बाद balance निकाल लोगई खतम दो मीने का balance निकाल लोगई खतम तो सालों साल तो आपका balance रहने वाला नहीं है ठीक है हाँ अगर fixed deposit है अगर क्या है fixed deposit है तो अगर नहीं है तो उसे fixed asset कहेंगे अगर नहीं है तो यह हमारी fixed asset नहीं है ठीक है तो बढ़ते है question number 10 last question हमारी इस वीडियो का तो guys I hope कि आप हमारे इस series को अच्छे से enjoy कर पा रहे होंगे ठीक है तो guys मुझे भी मज़ा आता है जब मुझे अच्छे आप बच्चों के replies मिलते हैं ठीक है अगर आपको अच्छी लगती है वीडियो तो बता देजिए कर अच्छी लगती है series आपकी इस में से financial character की कौन सी नहीं है purchase of assets on credit मैंने asset जो है मैंने उधारी पे ख्रीदी मैंने asset purchase की cash दिया मैंने मैंने cash निकाला personal use के लिए drawing की मैंने strike by employees employees ने strike की अब आपको बताना है कि इस में से financial character की transaction कौन सी नहीं है तो guys simple size का answer है अगर employees ने strike की है तो वो काहे का financial character काहे की transaction तो simple से बात है यह कोई transaction यहाँ पर नहीं है ठीक है तो guys I hope कि आपको यह 10 के 10 question आते होंगे अगर नहीं आते थे 10 question आपने सीख लिए तो guys वीडियो देखने के लिए आपका धन्याबाद thank you God bless you all तो मिलते हैं कल की वीडियो में सबादास बज़ा है computer section की तब तक के लिए thank you God bless you all